दोस्तों, विष्णु राज आज जेल में ज़िंदगी और मौत से लड़ाई लड़ रहा है। आपको बता दें, जेल में विष्णु राज का तबीयत बहुत ज़्यादा खराब हो चुका है। दोस्तों, ऐसा कहा जा रहा है कि विष्णु राज को बहुत खतरनाक हेपेटाइटिस जैसा बीमारी हो गया है। दोस्तों, ऐसा लग रहा है कि विष्णु राज अब हम सभी को छोड़कर चले जाएँगे, लेकिन दोस्तों, आप लोग विष्णु राज के लिए दुआ भगवान से करें कि विष्णु राज ठीक हो जाए और आप लोग से जितना भी हो सके विष्णु राज के लिए दुआ करें, विष्णु राज जल्दी ठीक हो जाए। आपको बता दें दोस्तों, खेसारी जी को जैसे ही पता चला कि विष्णु राज ज़्यादा बीमार है, विष्णु राज का जेल में ही हेपेटाइटिस जैसा खतरनाक बीमारी हो गया है, तब खेसारी जी अपने हेलीकॉप्टर से विष्णु राज से मिलने के लिए आ चुके हैं। दोस्तों, खेसारी जी का हेलीकॉप्टर उतर नहीं रहा है, लोगों की इतनी ज़्यादा भीड़ लगी हुई है। हालांकि हेलीकॉप्टर विष्णु राज के गाँव में पहली बार आया है। खेसारी जी हेलीकॉप्टर से अपने परिवार के साथ विष्णु राज को देखने आए हैं। इतना ज़्यादा भीड़ कभी भी नहीं लगी है। आप लोग को भी पता होगा कि खेसारी जी भोजपुरी के नंबर वन स्टार है और आज विष्णु राज के गांव में पहुंच के विष्णु राज के गांव में इतनी ज़्यादा भीड़, इतनी ज़्यादा भीड़ कभी भी नहीं लगी है। खेसारी जी के विष्णु राज के पास जाने के लिए नहीं दे रहे हैं। इतना ही नहीं दोस्तों, हालांकि खेसारी जी को यह भी नहीं पता था कि विष्णु राज का घर कहां पर है। जैसे तैसे करके खेसारी जी विष्णु राज के घर का पता लगा लेते हैं। पता चलता है कि विष्णु राज को जेल में रखा गया था और अभी हेपेटाइटिस जैसा खतरनाक बीमारी होने के कारण विष्णु राज को हॉस्पिटल में एडमिट किया गया है। और दोस्तों, खेसारी जी बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं। हालांकि गांव में जब कोई बड़ा स्टार आ जाता है तो आपको भी पता होगा कि कितना ज़्यादा परेशान हो जाएंगे। और खेसारी जी भोजपुरी के नंबर वन स्टार है और जैसे तैसे करके खेसारी जी हॉस्पिटल का पता लगाया, विष्णु राज से मिलने के लिए गए और विष्णु राज को देखने के बाद काफ़ी ज़्यादा खेसारी जी के आंखों में आंसू आ गए और विष्णु राज भी काफ़ी ज़्यादा रोने लगे। और दोस्तों, आपको बता दें कि खेसारी जी ने एक विष्णु राज से वादा किया है कि विष्णु राज को हम बचा लेंगे, विष्णु राज को कुछ होने नहीं देंगे। जिस तरह से खेसारी जी को पता चला है कि विष्णु राज को हेपेटाइटिस जैसा खतरनाक बीमारी हो गया है, वो सुनते ही अपने परिवार के साथ विष्णु राज के पास हॉस्पिटल में मिलने आ गए हैं। तो दोस्तों, इसके लिए आप लोग क्या कुछ कहना चाहते हो? खेसारी लाल को तो हमें कमेंट करके और खेसारी लाल को कमेंट करके सीधा सीधा बता सकते हैं। तो यही था हमारे आज के वीडियो में। वीडियो आप लोग को थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें। ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इसे और लोगों में शेयर करें। धन्यवाद।